हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, सब ठीक होंगे, सब ज़बरदस्त होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे हम लोग bit sindri में एमटेक के लिए जो एडमिशन होती है उसकी नोटिस आई हुई है और ये नोटिस बहुत ही पहले आ चुकी है, लेकिन लॉकडाउन के चलते ये एक्सटेंड हो गया है डेट और इसका वीडियो बहुत ही पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन माफ़ी चाहता हूँ बहुत ही ज़्यादा देर हो गया। लेकिन कोई बात नहीं, यदि अभी भी आपके पास समय है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे ये मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि ये जो इंस्टीट्यूट है झारखंड का बहुत ही प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, 1949 में इस्टेब्लिश हुई थी और ये 450 एकर्स में फैला हुआ है और बहुत ही अच्छा खासा कॉलेज है। यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम मिल जाती है पढ़ने के लिए, एमटेक में भी और बीटेक में भी। ऐसा मैं इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि मैंने अपनी पढ़ाई बीटेक की इसी कॉलेज से करी हुई है। और यहाँ पे मैं आपको एक बार और बता देना चाहता हूँ कि इसमें आप mechanical, production, electrical, metallurgy, chemical और सिविल इंजीनियरिंग वाले हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको रिजर्वेशन उसी कंडीशन में मिलेगा यदि आप झारखंड के परमानेंट रेसिडेंशियल हैं और आपका जो सर्टिफिकेट है वो circle officer, sub divisional officer या फिर डिप्टी कमिश्नर ऑफ झारखंड से अप्रूव्ड है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं, तभी आपको यहाँ पे रिजर्वेशन मिलेगा। और इसकी जो पढ़ाई है वो सितंबर 2020 से शुरू होने वाली है एमटेक की। और आगे हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या होने वाला है। बेसिकली यहाँ पे B C one, B C two सबको रिजर्वेशन मिलेगी उनके अकॉर्डिंग। ई डब्ल्यू एस सेक्शन वाले को भी फ़ायदा होगा, लेकिन वहाँ पे वो ये सुनिश्चित कर लें कि उनका ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट अभी जेन्युइन है। उसके बाद आगे आप देख लीजिए यहाँ पे जो स्पेशलाइजेशन है कौन-कौन से ब्रांच में होने वाला है। हीट पावर इंजीनियरिंग में, जिसके लिए डिसिप्लिन रिक्वायर्ड है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले मशीन डिज़ाइन में भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैकेनिकल प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग वाले प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी एंड मैनेजमेंट में भी अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले एंड ट्रिपल ई वाले भी पावर सिस्टम में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद electrical, triple E, E C, instrumentation and control engineering वाले भी आपका कंट्रोल सिस्टम इंजीनियरिंग में अप्लाई कर। उसके बाद प्रोसेस मेटलर्जी सेक्शन में अप्लाई कर सकते हैं। मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग वाले, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग वाले, MSc physics having subject material science, यदि ऐसा है आपके पास क्वालिफिकेशन तो आप प्रोसेस मेटलर्जी में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद फिजिकल मेटलर्जी में आप अप्लाई करते हैं तो आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपके पास metallurgical engineering, mechanical engineering, production engineering, MSc physics having subject material science है तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद प्लांट डिज़ाइन, यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप ये सुनिश्चित करें chemical engineering, petroleum engineering, petrochemical engineering, plastic technology और food technology, plant technology, oil technology, B pharma, B tech in environmental science, यदि ऐसा आपके पास है तो आप प्लांट डिज़ाइन की कोर्स को भरने के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद सिविल इंजीनियरिंग की बात की जाए तो सिविल इंजीनियरिंग में स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग है, soil mechanics and foundation engineering है। यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग वाले को कोई दिक्कत नहीं होता है, आराम से सारे टीचर सपोर्टिव है, सारे प्रोफेसर सपोर्टिव हैं, आप इस फॉर्म को भर दीजिए, आपको अच्छा खासा टाइम यहाँ पे पढ़ने का मिल जाएगा। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो वैलिड GATE SCORE आपका होना चाहिए बी बी टेक का, और इक्विवेलेंट डिग्री होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ सी जी पी ए, और यदि कोई एस सी एस टी है तो उनके लिए fifty five percent marks compulsory है equivalent to C C G P A. ये कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होना चाहिए जो कि ए आई सी टी से अप्रूव्ड है, न्यू दिल्ली से, तभी आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। आपके पास वैलिड GATE SCORE है तभी आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। एक और कंडीशन होता है कि यदि गेट के जरिए एडमिशन नहीं हो पाता, और जनरली ऐसा होता है ये हर साल कुछ ना कुछ सीट खाली रह जाता है, उसके बाद आपका NON GATE कैंडिडेट के लिए एक बार फिर से फॉर्म निकलता है बिना स्टाइपेंड का, मतलब कि आपको जो बारह हज़ार चार सौ पर मंथ स्टाइपेंड मिलती है एमटेक में, वो NON GATE वाले को नहीं मिलेगा। आखिर क्यों देंगे, गेट आप पास नहीं किया है तो आपको स्टाइपेंड तो नहीं मिलेगा। तो उस कंडीशन में भी आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। और फ़ी बहुत ही नॉमिनल है, अराउंड ट्वेंटी के के आसपास एक साल की फ़ी है। यदि आपने इस फॉर्म को नहीं भरा है तो आप इस फॉर्म को भर दीजिए। उसके बाद आगे वाली जो वीडियो है उसमें बहुत ही डिटेल जानकारी के साथ, यदि आपको कोई भी और भी डाउट है तो इस पर मैं और भी अच्छी तरीके से वीडियो बना सकता हूँ, क्योंकि मेरा ही कॉलेज है। उसके बाद मैंने यहीं से पढ़ाई करी है, इसलिए मेरा ही कॉलेज नहीं है। उसके बाद आगे मैं बता देना चाहता हूँ कि Mtech Admission 2022 के लिए अप्लाई तो हो ही रहा है, और यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ झारखंड की बहुत ही अच्छी खासी कॉलेज है। B B tech appearing candidate भी अप्लाई कर सकते हैं 2020 में जो अपीयर हो रहे हैं फाइनल एग्जाम में, यानी कि एट्थ सेमेस्टर में। लेकिन वो लोग ये सुनिश्चित कर लें कि जब एडमिशन होगा तब उनको फाइनल रिजल्ट वहाँ पे सबमिट करना होगा। उसके बाद आप कैसे इस फॉर्म को भर सकते हैं, यहाँ पे देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे जाना है। और ये पहले जो डेट है सत्ताईस छः दो हज़ार बीस तक रखी गई थी, लेकिन अब इसको बढ़ा करके तीस कर दिया गया है। यदि आपने अभी तक नहीं भरा है तो आप इस फॉर्म को भर दीजिए। और जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए ढाई हज़ार रुपये यहाँ पे पे करना होगा यदि आप इस फॉर्म को भरते हैं, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस और जनरल कैटेगरी के लिए। एंड आउटसाइड स्टेट कैंडिडेट में ऑफ एनी कैटेगरी, यानी कि कोई दूसरे राज्य के भी कैंडिडेट हैं तो वो भी यदि फॉर्म को भरते हैं तो उनको भी ढाई हज़ार रुपये यहाँ पे पे करना होगा। यदि कोई एस सी एस टी है या फिर झारखंड के ही, सिर्फ झारखंड के एस सी एस टी, वो दो हज़ार रुपये में इस फॉर्म को भर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पे deposited through S B I collect as per flow chart यहाँ पे अटैच्ड है, इस पर आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद after submission of online application immediately a message response will go to your registered email ID में एक मैसेज आएगा, उसका प्रिंट आउट निकालना है और उस प्रिंट आउट के साथ आपको फॉर्म भरते समय जितनी भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ी थी उस डॉक्यूमेंट को निकाल करके आपको भर देना है और इस पते पर, इस एड्रेस पर आपको भेज देना है तीस सात दो हज़ार बीस तक के लिए।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले समय में आपको और भी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे लिस्ट ऑफ इंक्लोजर है, इसमें आपको क्या क्या भेजना है, valid GATE score, final year semester की मार्कशीट यदि आपके पास है तो, यदि आप अपीयरिंग है तो सेवन सेमेस्टर की या थर्ड ईयर की मार्कशीट आप भेज दें। उसके बाद मार्कशीट ऑफ ट्वेल्थ यानी कि ट्वेल्थ यदि आपने किया है तो मार्कशीट उसकी चाहिए, डिप्लोमा किया है तो उसकी मार्कशीट चाहिए, टेंथ की मार्कशीट चाहिए, अमाउंट ट्रांसफ़र जो आपने किया है उसकी रिसिप्ट चाहिए, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपका C O S D O D C से अप्रूव्ड है या फिर आपके पास अवेलेबल अभी है तो आप इस फॉर्म को भर दें और उसके बाद ये अटैच करके भेज दें। और B C one B C two यदि आप कैटेगरी में आते हैं तो आप C O S D O D C वाले फॉर्म को भर दें यदि उनसे निर्गत किया हुआ है आपका सर्टिफिकेट तो। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट भी C O S D O D C से निर्गत किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को भरने के बाद प्रिंट आउट लगा के भेज दें। और उसके बाद स्पॉन्सरशिप कैंडिडेट सर्टिफिकेट एम्प्लॉयर का यहाँ पे लगा के भेजना है। उसके बाद working experience, academic institution, industry कहीं पे यदि कोई वर्क किया है तो उनका यहाँ पे लगाना है। If any for GATE non GATE candidate. उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए online residential certificate Jharkhand state के लिए ट्यूशन फ़ी रिलैक्सेशन, यदि यहाँ की लड़कियाँ हैं तो उनको फ़ी नहीं लगता है पढ़ने में, ट्यूशन फ़ी माफ़ हो जाता है, तो उस कंडीशन में रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट देना होगा उनको। उसके बाद यहाँ पे कुछ ये लोग मेंशन कर दिए हैं, स्टार्टिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन यहाँ पे सत्ताईस छः दो हज़ार बीस मंडे से है और last date for form submission तीस सात दो हज़ार बीस यानी कि तीस जुलाई दो हज़ार बीस को है। उसके बाद देख लीजिए new schedule will be notified through institute website. Institute की जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको न्यू शेड्यूल की जानकारी मिलते जाएगी और भी कोई अपडेट आती है तो उसकी भी जानकारी मिलते जाएगी। यहाँ पे एक बात और देख लीजिए कि अभी तक तो डेट बढ़ा है लेकिन कोरोना पेंडेमिक के कारण हो सकता है डेट एक बार और एक्सटेंड हो, इसलिए आपने अभी तक नहीं भरा तो आप भर दीजिए। बहुत ही अच्छा खासा कॉलेज है, सीट ठीक ठाक है, यहाँ पे आपका एडमिशन हो जाएगा। यदि थोड़ा सा कम भी GATE SCORE है तो चिंता मत करिए, अच्छा कॉलेज है, टाइम मिलेगा आपको पढ़ने का यहाँ पे अच्छा खासा, बहुत ही ज़्यादा। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का बटन दबा दीजिए और दोस्तों के बीच इस वीडियो को फैला दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।